लोजपा के सांसद Mehboob Ali Kaiser का यह दावा है कि चाचा और भतीजा एक हो जाएंगे, एक होने वाले हैं।
अलग हुए थे और उसके बाद दसियों बार मिल चुके हैं, ऐसा ऐसी कोई बात नहीं।
आप लोग कोशिश कर रहे हैं चाचा भतीजा एक हो जाए।
लोग की तो दिली ख्वाहिश है, शुभकामना भी है कि परिवार एक हो जाए, पार्टी छोड़िए, माने पार्टी तो अलग बात है, लेकिन परिवार एक हो जाए तो इससे बढ़कर क्या अच्छी बात है।
और साथ ही जब यह पूछा गया कि बिहार में कई विधायक इधर से उधर हो रहे हैं, क्या आपके भी पुत्र जो विधायक हैं वह भी क्या इधर से उधर होंगे, तो उस पर उनका कहना था कि ऐसी कोई बातें नहीं हैं और ऐसी कोई खबरें नहीं हैं। और जब उनसे पूछा गया कि आप लोकसभा किधर से लड़ेंगे, किस दल से लड़ेंगे, किस पार्टी से लड़ेंगे, तो Mehboob Ali Kaiser बोले कि अभी जिस जिस तरफ हम हैं वहीं से हमें टिकट मिलेगा, यानी लोजपा। साथ ही यह भी वह कहते हुए नजर आए कि दोनों परिवारों को एक हो जाना चाहिए और एक करने का हम लोग प्रयास कर रहे हैं लगातार। यह कहना था जो सांसद हैं अभी लोजपा से। बता दें, पहले पूरा बैकग्राउंड थोड़ा सा समझा देते हैं, सब लोग जानते हैं, खूब राजनीतिक खबरें और तमाम चीज़ें चल चुका है। 2019 में छः सीटों पर लोजपा लड़ी थी, छः सीटों पर जीती थी, एनडीए का हिस्सा थी, उसी में एक Mehboob Ali Kaiser भी हैं। इस बार वह कभी Chirag Paswan से मिल रहे हैं तो कभी जदयू के नेताओं से मिल रहे हैं, तो कभी राजद से उनका संबंध को छुपाया नहीं जा सकता। वह राजद के नेता चाहे लालू प्रसाद हों, तेजस्वी यादव हों, उन सभी से वो उनका संबंध मधुर है। उनका यह भी कहना था कि हमारे सभी पार्टी और नेताओं से हमारा संबंध अच्छा है, चाहे वो मुकेश सहनी हो, Chirag Paswan हो या कोई भी हो। यानी कि वह जिस पार्टी में नहीं है वहां से भी उनके टिकट मिलने की संभावना है। तो लोजपा के 19 में छः सीटें जीते थे, उसमें पाँच सीटें 2020 का 2021 के जून में टूटकर एक अलग गुट बना लेते हैं या एक तरफ हो जाते हैं और कहा जाता है कि वो असली लोजपा है। Chirag Paswan एक तरफ थे, उनके साथ कई और भी उनके पार्टी के नेता, पूर्व विधायक, पूर्व मंत्री, वो तमाम लोग एक तरफ थे। तो उनका कहना था कि असली लोजपा हम लोग हैं, इधर ज़्यादा लोग हैं। तो इस प्रकार दो लोजपा बनी। तो उसमें Mehboob Ali Kaiser आरएलजेपी के तरफ थे, यानी कि Pashupati Paras गुट के नेता थे। मगर वह इधर विगत कुछ समयों से जिस प्रकार से Chirag Paswan से लगातार मिल रहे हैं, जिस प्रकार से वह नीतीश कुमार से मिल रहे हैं और जिस प्रकार से वह आरजेडी और साथ ही मुकेश सहनी और भी कई नेताओं से, उनका जो कांग्रेस के नेताओं से मिलने का जो सिलसिला लोकसभा जैसे जैसे नज़दीक आ रहा है, वह अपनी संबंध को सभी पार्टी और नेताओं के जरिए यह दिखलाना और बतलाना चाह रहे हैं कि हमारी सभी पार्टी में बनती है, हम हमें कहीं से भी सीटें मिल सकती है। तो इन तमाम बातों पर वह बात कर रहे थे। इसी के बीच जो चाचा और भतीजे का चल रहा है द्वंद्व, यानी कि Chirag Paswan और पशुपति कुमार पारस का, इन दोनों का अब पूर्ण विराम लगने वाला है उनके हिसाब से, वो जिस प्रकार से कह रहे थे। बाकी अभी तक लोकसभा चुनाव जो आगामी चल रहा है, इसमें कई भाजपा के शीर्ष नेताओं का भी यह प्रयास है कि ये दोनों लोजपा एक हो जाए ताकि हमें सीट शेयरिंग और मजबूती जो है चुनावों में वह अपने अपनी जगह पर अपने अपने तरीके और ढंग से मिले। इसको लेकर कई नेता और कई पार्टी प्रयास कर रहे हैं। उसी के बीच Mehboob Ali Kaiser का यह कहना था, तो उनका यह प्रयास है, उनका कहना है कि हम एक कर लेंगे और एक लोकसभा चुनाव के पहले हो जाएंगे। बाकी हम देखते हैं, लगातार खबरें आ रही है, लगातार खबरें बन रही है। जैसे ही खबरें आएगी, जो भी कुछ हमारी नज़र है बिहार की सियासत पर, बिहार के पल पल पे घट रहे, जिस प्रकार से विधायक इधर से उधर हो रहे हैं, एक विधायक दावा कर रहे हैं कि हमें अगर लोकसभा का टिकट मिला तो हम हम इस पार्टी को छोड़ देंगे। कांग्रेस के विधायक हैं और भाजपा का अगर टिकट मिला तो हम छोड़ देंगे। तो समझ सकते हैं ये बातें। बाकी आप बने रहिए Jhakas Bharat पर, हम लगातार खबरें ला रहे हैं, दिखा रहे हैं, सुना रहे हैं और भी पल पल अपडेट्स हम लाते रहेंगे। मेरा नाम हुआ रविकांत, आप देख रहे थे Jhakas Bharat. धन्यवाद।